जय हिंद सभी प्यारे विद्यार्थियों को, मैं SANJEEV SINGH आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Exam Explorers पर। तो चलिए देखिए, आज आपका जो नया चैप्टर एक शुरू हुआ एवरेज, औसत से शुरुआत। आज देखिए पहला पहला दिन आपका इस नया चैप्टर के साथ है। एवरेज चैप्टर बहुत ही सबसे अलग चैप्टर है। इसमें देखिए लगता है लोगों को बड़ा आसान चैप्टर है ना, लेकिन आसान है नहीं, ये आसान है नहीं। इसमें कम से कम बारह तेरह टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। पहली बात जान लीजिए, कम से कम बारह तेरह टाइप के क्वेश्चन बनते हैं इस चैप्टर से। आइए देखिए हर एक चैप्टर को आपको समझाएंगे हम बेहतरीन ढंग से, और कैसे समझाएंगे आपको बिना फार्मूले का, बिना फार्मूले का पूरा चैप्टर मैं खत्म कर दूंगा, बस आप देखते रहिए, ठीक है। चलिए आपको कुछ बेसिक बातें हम बता दें कि औसत कहते किसे हैं। अगर इंसान जानना चाहे कि औसत कहते किसे हैं, तो एवरेज निकालने का, औसत निकालने का तीन तरीका होता है, तीन तरीका होता है, ठीक है। चलिए आइए एक एक करके आपको हम सारी बातें बताते हैं। जैसे मान लीजिए हम लोग, हम पढ़ा रहे थे और मेरे सामने छोटे छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, छोटे छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, तो इंसान क्या करता है, उनको खुश करने के लिए उनको पैसे देता है, जाओ आज आप लोग कुछ बिस्किट या चॉकलेट कुछ खा लो, तो बच्चे खुश हो जाते हैं। हमने क्या किया, उन छोटे बच्चों को एक को एक रुपया, दूसरे को दो, तीसरे को तीन, चौथे को चार और पांचवें को पांच दे दिया, ठीक है, पांच दे दिया। तो जो बच्चा पांच रुपया पाएगा वो तो खुशी से कूदने लगेगा, भाई मुझे तो पांच रुपया मिल गया है कि नहीं। लेकिन जो एक पाएगा उसका मुंह फूल जाएगा कि मुझे इससे इसी क्या दुश्मनी है कि जो मुझे एक रुपया दिए। दो वाला भी थोड़ा सा मुंह फुलाएगा कि मुझे दो ही रुपया मिला, लेकिन सबसे बुरा लगेगा एक रुपये वाले को, ठीक। तो आपस में जब छोटे छोटे बच्चे हैं तो आपस में क्या कर लेंगे, लड़ाई कर लेंगे, झगड़ा कर लेंगे कि तुमको क्यों पांच मिला, मुझे क्यों एक मिला। तो आपस में जब बच्चे लड़ने लगेंगे और जब मेरी नज़र उन पर पड़ेगी तो हम कभी नहीं चाहेंगे कि मेरे छोटे छोटे जो बच्चे हैं पढ़ रहे हैं वो आपस में लड़ाई करें, वो आपस में युद्ध करें। हमने उनसे क्या कहा कि भाई तुम लोग अपना पैसा मुझे लाकर दे दो। उन्होंने लाया तो तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह, मेरे रुपए कुल कितने आ गए वापस, मेरे पास कुल पंद्रह रुपए रिटर्न आ गए। हमने क्या किया, उस पंद्रह में कितने लोग थे भाई, पांच लोग। हमने उस पंद्रह में पांच से भाग दे दिया तो कितना आया, तीन आया। अब हमने सबको क्या कर दिया, तीन तीन रुपए सबको दे दिया, तीन तीन रुपए सबको दे दिया। तो अब अगर देखा जाए तो मेरे जेब से कितना खर्च हुआ, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह। मेरे जेब से तब भी पंद्रह रुपए खर्च हो रहे थे और अभी भी पंद्रह रुपए खर्च हो रहे हैं, लेकिन अब सब लोग खुश हैं। अब सब लोग क्या हैं, खुश हैं। तो ये क्या कहता है कि सबको जोड़ दीजिए और जितने लोग हों उससे भाग दे दीजिए, क्या आ जाएगा आपका, एवरेज आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एवरेज आ जाएगा, है कि नहीं। चलिए ये आपका एक तरीका हो गया। अगर दूसरा तरीका की बात करें हम लोग तो दूसरा तरीका कहता है कि जो दी गई संख्याएं हैं वो किसमें है, किसी सीरीज में है। वो किसमें है, किसी सीरीज में है। तो हम लोग क्या करते हैं, उस सीरीज का पहला नंबर, उस सीरीज का पहला नंबर और आखिरी नंबर मतलब अंतिम नंबर, दोनों को जोड़ देते हैं। जब किसी सीरीज को फॉलो करें तो पहला और आखिरी उनको जोड़कर उसका क्या कर देते हैं, आधा कर देते हैं। भाई जब किसी सीरीज को फॉलो कर रहा है तो उसका पहला नंबर और आखिरी नंबर दोनों को जोड़ दीजिए और जोड़कर उसका आधा कर दीजिए, आपका एवरेज मालूम चल जाएगा। लेकिन ये कब करेंगे? जब किसी सीरीज को फॉलो करेगा तब। आई बात समझ में? अब एक तरीका और मैं आपको बताता हूं, एक तरीका और मैं आपको बताता हूं, ठीक है। चलिए इसको इतना मैं मिटा दूं, ध्यान से देखिएगा। जैसे मान लीजिए यहां पे कह रहा है कि औसत कितना है भाई, औसत इसका है 27। हमने क्या किया कि भाई 27 इसका एवरेज है और संख्याएं कुल हैं आपकी कितनी, सात। तो हम लोग कह सकते हैं कि अगर सात संख्याएं, एक संख्या तो यही हो गया, इसके आगे एक दो तीन, तीन संख्याएं होंगी, एक दो तीन इसके पहले भी होंगी, तीन इसके पहले भी होंगी, तो जो बीच वाली संख्या होती है वही क्या कहलाती है, एवरेज। क्या कहलाएगी भाई, एवरेज, ठीक है। कब? जब किसी सीरीज को फॉलो करें। यहां क्या लिखा है, क्रमागत, मतलब एक क्रम से आ रही है, एक क्रम से आ रही है। तो जब किसी सीरीज को फॉलो करें भाई, जैसे एक दो तीन चार पांच छह सात, सात संख्याएं थी, तो हमने कहा तीन आगे से हटा दिया जाए, तीन पीछे से हटा दिया जाए, जो बीच में बचेगा वही क्या होगा आपका एवरेज। और एवरेज इस समय कितना है आपका, 27 है। कितना है आपका, 27 है। ये कब लगाएंगे आप, जब किसी सीरीज को फॉलो करेगा तब। जितना आगे से हटाए उतना पीछे से हटा दे, बीच में जो बचेगा वही मेरा एवरेज कहलाएगा। चलिए अब हम आते हैं सवाल पर। ये आपका क्या था, ये आपका था तीसरा तरीका। तो आपने देखा कि एवरेज निकालने के कुल तीन तरीके होते हैं। क्या होते हैं? एक होता है सबको जोड़ दिया जाए और जोड़कर उसका जितनी संख्याएं हो उससे भाग दे दें तो आपका एवरेज निकल जाता है। एक होता है कि जितनी संख्याएं दी गई हैं अगर वो संख्याएं किसी सीरीज को फॉलो करे तो उस सीरीज का पहला नंबर ले लीजिए और आखिरी ले लीजिए, दोनों को जोड़कर आधा कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। और एक क्या कहता है कि जब किसी सीरीज को फॉलो करती हैं तो जितनी संख्याएं आप आगे से हटाएं उतनी पीछे से भी हटा दीजिए, जो बीच में बचेगा वही क्या कहलाएगा, आपका एवरेज कहलाएगा। तो आपने देखा कि एवरेज निकालने के कितने तरीके होते हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन की। यहां पर करा सात क्रमागत संख्याएं दी गई हैं। संख्याएं कितनी है भाई, सात। चलिए एक दो तीन चार पांच छह सात, और इसका एवरेज कितना दिया है, 27 दिया है। हम क्या करेंगे, तीन हमने क्या किया, पीछे से हटा दिया, आगे से हटा दिया सॉरी, और तीन हमने क्या किया, पीछे से हटा दिया। बीच में क्या होगा, यही मेरा 27, और यही 27 क्या बन जाएगा मेरा एवरेज। यही क्या बन जाएगा, ज्यादा नजदीक हो गया है, यही क्या बन जाएगा मेरा एवरेज।
आई बात समझ में? बताइए। पूछा है सबसे बड़ी संख्या, लेकिन ये कैसी हैं? क्रमागत, क्रम से आ रही हैं। कैसी हैं? क्रम से आ रही हैं। तो यहां से मुझे तीन स्टेप आगे जाना होगा, तीन स्टेप आगे जाना होगा। तो इसमें हम क्या कर दें, तीन जोड़ दें, तो सत्ताईस में तीन जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीस, और ऑप्शन मेरा सी सही हो जाएगा। ठीक, अगर आपसे सबसे पूछे सबसे छोटी संख्या क्या होगी, तो यहां से आप क्या करेंगे, तीन स्टेप पीछे जाएंगे, और जब तीन स्टेप पीछे जाएंगे तो माइनस तीन कर देंगे, और ट्वेंटी सेवन में से जब हम तीन कम करेंगे तो कितना आएगा मेरा, ट्वेंटी फोर आएगा, और ये सबसे छोटी संख्या हो जाएगी। ये क्या हो जाएगी, सबसे छोटी संख्या हो जाएगी। आई बात समझ में? चलिए, एक लगाने का तरीका तो आपका ये था। चलिए इसको हम मान लेते हैं पहला तरीका है। अगर मान लीजिए आप इसको भूल जाएं और आपको क्या याद रहे कि भाई क्रमागत है, तो एक सबसे बड़ी होगी, एक सबसे छोटी होगी। हमने मान लिया कि सबसे बड़ी वाले को पहला मान लें और सबसे छोटी, सॉरी सबसे छोटी वाली को पहला मान लें। ये छोटी हो गई आपकी ना, ये छोटी हो गई, और ये क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। लेकिन ये बड़ा लंबा प्रोसेस हो जाएगा, ये ये काफ़ी लेंदी हो जाएगा, इसको हम लोग ना जाने तो भी ठीक है। जो सबसे शॉर्टकट में आपका आंसर आए उस तरीके को आप लेके चलिए, ठीक है ना। ज़्यादा जानने के प्रयास करेंगे तो प्रोसेस आपका स्टेप बाय स्टेप बढ़ जाएगा, या आप लोग अगर इच्छा हो तो ऐसे भी लिख सकते हैं, लेकिन सबसे घटिया तरीका मैं आपको बताया हूँ कि यक्स मान के नहीं बताऊंगा, लेकिन आइए देख लीजिए। अगर एक यक्स है तो दूसरा यक्स प्लस वन होगा, तीसरा यक्स प्लस टू होगा, उसके बाद यक्स प्लस थ्री होगा, उसके बाद आप लोग देख लें तो यक्स प्लस फोर होगा, यक्स प्लस फाइव होगा, यक्स प्लस सिक्स होगा, और इस तरह से देखें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, इन सबको जोड़ेंगे तो क्या आएगा। अब देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, ध्यान से देखिए, आपको पता है कि तीन आगे से हटाइए, तीन पीछे से हटाइए, बीच वाली क्या होती है एवरेज, और एवरेज कितना दिया है भाई, x प्लस थ्री के वैल्यू कितना दिया है, ट्वेंटी सेवन दिया है। और यहाँ पर अगर आप x बराबर निकालेंगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी फोर, और सबसे छोटी संख्या आपको बताया था ना ट्वेंटी फोर आएगी, तो x क्या है, ट्वेंटी फोर है आपका, ये ट्वेंटी फोर हो गया। अब आपसे कहा जाए ट्वेंटी सिक्स सॉरी ट्वेंटी फोर में हम छः जोड़ दें तो ट्वेंटी फोर में जब आप छः जोड़ेंगे तो क्या आएगा, थर्टी आएगा, ये सबसे बड़ी हो जाएगी। और देखिए सबसे बड़ी क्या निकल के आया था आपका थर्टी। तो ये आसान था, ये थोड़ा सा लेंदी है। आपका आंसर दोनों से आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम उसी तरीके को बताएंगे जिस तरीके को आप आसानी से सॉल्व कर पाए। तो हम लोग फोकस करेंगे इस वाले तरीके। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। चलिए यहां पर लिखा है भाई, अच्छा ये तो अलग है, यहां पर देखिए क्या लिखा है, कि नौ क्रमागत संख्याओं का औसत इक्यासी है। अब एक बात बताइएगा, हम लोग क्या करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ क्रमागत संख्याएं हैं। हमने क्या किया, चार संख्याएं आगे से ले लिया, चार संख्याएं पीछे से ले लिया, बीच में क्या बचेगा इक्यासी, और यही इक्यासी मेरा एवरेज बन जाएगा। पूछा सबसे बड़ी संख्या बताइए, यहां से क्या करना है आपको, चार नंबर आगे आना है, तो आप इसमें चार जोड़ दीजिए, इक्यासी चार क्या हो जाएगा, पचासी हो जाएगा, और यही आपके सवाल का आंसर, यही आपके सवाल का आंसर। अगर पूछ दे सबसे छोटी संख्या बताइए, तो यहां से आप चार नंबर पीछे चले आइए, चार कम कर दीजिए, और जब चार कम करेंगे तो क्या आएगा, सेवेंटी सेवन आएगा, और सबसे छोटी संख्या आपका सतहत्तर आ जाएगा। ठीक, तो ये तरीका ज़्यादा बेहतर है आपके लिए, है कि नहीं। चलिए, ना एक्स मानना है, ना वाई मानना है, ना कुछ मानना है, आप सीधे सवाल का आंसर देके आगे बढ़ जाइए। ठीक है, फालतू के चक्कर में पड़ेंगे तो उलझ जाएंगे आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। यहां पर कह रहा है कि चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत कितना है भाई, 19 है। सम संख्याएं दी गई हैं, सम संख्याएं दी गई हैं, तो एक काम करते हैं, एक दो तीन चार, चार क्रमागत सम संख्याएं हैं। हमने क्या किया, दो आगे से हटा दिया, दो पीछे से हटा दिया, इनके बीच में क्या आएगा आपका, एवरेज आएगा, और एवरेज कह रहा है कि कितना है भाई, 19 है। हमें पता ये है कि जो एवरेज है वो 19 तो है, लेकिन ये सम संख्याओं की सीरीज है, तो इसके पहले रहा होगा 18, इसके पहले रहा होगा आपका 16, इसके बाद रहा होगा 20, इसके बाद रहा होगा 22। और पूछेगा तो क्या बताएंगे, पूछा दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या, दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या क्या आएगी, 20 आएगी, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 20। ठीक है, बताइएगा। चलिए हो जाएगा सबका। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। यहां पर क्या दिया है भाई, यहां पर दिया है कि A B C D E F G क्रमिक सम संख्याएं हैं, जे के एल एम एन क्रमिक विषम संख्याएं हैं, तो उन सभी संख्याओं के औसत कितना होगा, उन सभी संख्याओं का औसत कितना होगा। तो आइए एक बात बताते हैं आपको, ये अगर सम संख्या है या विषम संख्या है उससे मतलब ही नहीं है।
पूछा इनका उन सभी संख्याओं का औसत कितना होगा। तो एक काम करते हैं, हम इसका औसत निकाल लें और इसका औसत निकाल के क्या कर दें, आधा कर दें, हो जाएगा ना। देखिएगा अगर ये सम संख्याएं हैं तो हमने तीन आगे सटा दिया, तीन पीछे सटा दिया, बीच में क्या बचा, डी बचा। अगर ये विषम संख्याओं विषम संख्याएं हैं, दो आगे से ले लिया, दो पीछे से ले लिया, बीच में क्या बचा, एल बचा। तो एक काम करिएगा, डी प्लस एल जोड़कर उसका आधा कर दीजिए, आपका क्या आ जाएगा, कंप्लीट एवरेज आ जाएगा। क्या आ जाएगा, कंप्लीट एवरेज आ जाएगा। ऑप्शन में देखेंगे तो D plus L by two, D plus L by two option आपका ए सही हो जाएगा, क्योंकि भाई इसका औसत निकालने तो डी और इसका औसत निकालने तो एल, डी प्लस एल का आधा कर देंगे तो मुझे कंप्लीट औसत मालूम चल जाएगा, कंप्लीट औसत मालूम चल जाएगा। बताइए आ रहा समझ में, कोई दिक्कत नहीं आएगी आप सभी लोगों को। इस तरह से जब सवाल को पढ़ेंगे तो बिना कुछ किए आप सीधे सीधे आपको क्या दिखेगा, आपको केवल अपना सवाल ही दिखेगा। लिखा है लगातार पांच संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली दो संख्याएं शामिल कर लिए जाएं को भी ले लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। आइए इस सवाल को लगाने से पहले इसका पीछे इसके पीछे इसका रहस्य क्या है, आइए उसको जाना जाए। जैसे मान लीजिए मेरे पास पांच संख्याएं हैं, लगातार संख्याएं हैं, एक दो तीन चार और पांच। अगर मैं इसके एवरेज की बात करूं तो दो आगे से हटा दीजिए आप, दो पीछे से हटा दीजिए, मुझे एवरेज क्या मालूम चल जाएगा, तीन है। ठीक, मुझे एवरेज क्या मालूम चल गया, तीन है। चलिए इसको बैठा दीजिए, सही है ना, तीन है। हमने कहा भाई इसी क्रम में आप दो स्टेप आगे बढ़ जाइए, तो आप कहेंगे अगर आप आगे बढ़ेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात। पहले पांच हमने दो स्टेप आगे बढ़ गया। जब आगे बढ़ने के बाद देखिए आपने कहा भाई अब तीन संख्याएं आगे से हटाएंगे, तीन पीछे से हटाएंगे, बीच में क्या बचेगा, चार बचेगा। अब इसका एवरेज चार हो जाएगा। हमने कहा ऐसा कैसे, पहले तो एवरेज आपका तीन था, अब एवरेज आपका चार हो गया, ये एक क्यों बढ़ा? आपने कहा क्योंकि ये दो नंबर आप आगे बढ़ चुके हैं, दो स्टेप आप आगे बढ़ चुके हैं। हमने कहा दो स्टेप आगे बढ़े तो बढ़ोतरी एक क्यों हो रही है? तो नियम क्या कहता है कि जितने आप नए नंबर को लेंगे, जितनी अगली संख्याओं को लेंगे, उसमें आप दो से भाग दे दीजिए। जब दो से भाग देंगे तो वैल्यू क्या आएगा, एक, और ये एक कहाँ ऐड हो जाएगा, आपके पुराने वाले एवरेज में। या अगर आप अगर लिखना चाहें तो लिख लीजिए, जब क्रमागत, लिख लीजिए इसको, जब क्रमागत संख्याओं का, अब क्रमागत में ये नहीं बोला गया कि विषम है कि सम है, वो क्रमागत है। जब क्रमागत संख्याओं में कुछ नए, कुछ आगे के नंबर, आगे के, या ऐसे लिखिए, कुछ आगे की संख्या जोड़ने को कहा जाए, जोड़ने को कहा जाए तो हम जितनी जितनी नई संख्याओं को, हम जितनी नई संख्याओं को लेते हैं उसमें दो से भाग दे देते हैं, भाग दे देते हैं, फिर प्राप्त संख्या को, फिर प्राप्त संख्या को पुराने औसत में जोड़ देते हैं। ठीक, हमने यहाँ पर सारी चीजें लिख दी हैं, अब आपको देखना है क्या लिखा गया है। जब क्रमागत संख्याओं में कुछ आगे की संख्याएं जोड़ने को कहा जाए, मतलब करा आगे की दो संख्याएं और जोड़ दी जाएं, मतलब आगे की दो स्टेप और ले ली जाए, चार स्टेप और ले ली जाए, पांच स्टेप ले ली जाए, जितनी संख्याएं आपको जोड़ने को कहता है उसमें आप दो से भाग दे देते हैं, फिर जो संख्या प्राप्त होता है उसे पुराने वाले एवरेज में जोड़ देते हैं। जैसे यहाँ पर अगर कहा जाए तो कह रहा दो स्टेप आगे बढ़ जाइए, दो अगली संख्याओं को ले लीजिए, तो दो में क्या करेंगे हम दो से भाग दे देंगे, काटने पर क्या आया एक, ये एक कहाँ ऐड हो गया पुराने वाले एवरेज में, तो तीन और एक हो जाएगा क्या, चार हो जाएगा, तीन और एक क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो यहां पर सुनिए सुनिए सुनिए, अभी इस सवाल की तो हमने बात ही नहीं किया, हमने आपको केवल नियम बता के छोड़ दिया। आप सवाल देखिएगा, करण लगातार पांच संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली दो संख्याएं शामिल कर ली जाएं तो नया औसत क्या होगा। अगली दो संख्याएं, हमने कहा भाई दो में दो से भाग दीजिए, क्या आया एक, पुरानी एवरेज क्या थी ए, तो पुराना एवरेज ए है उसमें एक जोड़ देंगे तो यही क्या बन जाएगा मेरा, यही बन जाएगा मेरा नया औसत, यही क्या बन जाएगा मेरा नया औसत ए प्लस वन, ऑप्शन आपका सी सही है, ए प्लस वन ऑप्शन आपका सी सही है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा। यहां पर लिखा है लगातार 233 संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली 22 संख्याओं को भी शामिल कर लिया जाए तो नया औसत क्या होगा, ये बताना है आपको। चलिए भाई, 233 संख्याएं हैं, उनका औसत ए है, करा अगली 22 संख्याएं ले ली जाए भाई, अगली 22 संख्या लेंगे तो 22 में आप मेरे भाई 2 से भाग देंगे, वैल्यू क्या आएगा, 11 आएगा। अब बताइएगा अगर वैल्यू 11 आएगा तो 11 को क्या करेंगे आप, पुराने वाले एवरेज में जोड़ देंगे और यहां पर आपको क्या मिल जाएगा, नया औसत मिल जाएगा। यहां पर क्या मिल जाएगा, नया औसत मिल जाएगा। पुराना औसत आपका ए था, इसमें हम क्या जोड़ देंगे, 11 जोड़ देंगे, तो ए प्लस ग्यारह आपके सवाल का हो जाएगा आंसर। और ऑप्शन देखेंगे तो पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, पहला ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा, कुछ भी नहीं करना है। आप अगर चाह लें ईमानदारी से तो इस सवाल के लिए बताइए क्या आपको कलम चलाने की आवश्यकता होगी, क्या आप पेन चलाएंगे अपने कमरे पर या अपने EXAM में? कभी नहीं चलाएंगे, मेरा वादा है आपसे। ऐसे क्वेश्चन को लगाने के लिए आपको पेन भी चलाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। ठीक है, देखिए यहां पर क्या कह रहा है भाई, हाँ ये हो गया, ये, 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 एक मिनट रुक जाइए, ये हो गया, ये हो गया, हाँ। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, लगातार पांच संख्याओं का औसत ए है। अच्छा हाँ सुनिए सुनिए, लगातार पांच सम संख्याओं, यहां पर सम संख्या की सीरीज दिया है, लगातार पांच सम संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली दो संख्याओं को भी शामिल कर लिया जाए, जो आगे की दो संख्या उसको भी शामिल कर लिया जाए तो नया औसत क्या होगा, यही आपसे पूछा है। हमने कहा भाई अच्छा ये आपको नियम बता देना, नियम तो बताया भी नहीं आपको, सम विषम का नियम क्या कहता है, आप लगातार देखे हैं लेकिन सम विषम की बात आपसे नहीं किए हैं। हमने मान लिया दो चार छह आठ दस, ये मेरी पहले सीरीज थी और इसका एवरेज देखेंगे तो क्या मिलेगा आपको, छह मिलेगा, क्योंकि दो आगे सटा देंगे दो पीछे सटा देंगे, आपका एवरेज क्या मिल गया, छह मिल गया। ठीक है, अब कह रहा है आपसे कि इसी स्टेप में मैं अगर दो संख्या और ले लूं, देख लीजिए अगर यहां पर ले लिया जाए दो चार छह आठ दस, और अगर हम कह दें आपसे कि भाई बारह ले लिया जाए और चौदह ले लिया जाए तो नया औसत क्या होगा।
बारह और चौदह ले लेंगे तो नया औसत क्या होगा? तो हम लोग देखेंगे यार, एक काम करिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात संख्याएं हैं, तीन हम आगे से ले लें और तीन पीछे से ले लें तो बीच में क्या बचेगा, आठ बचेगा, और यही आठ हो जाएगा मेरा न्यू एवरेज, नया एवरेज, नया औसत। सही बात है, एकदम सही बात है। लेकिन ये हो कैसे रहा है? तो नियम क्या कहता है कि जब संख्याएं आपकी सीरीज कैसी हो, सम हो या विषम हो, सीरीज आपका सम हो या विषम हो, तो जितनी संख्याएं आगे और लेने के लिए कहता है, जितनी संख्याएं आगे और लेने के लिए कहता है, दो कहता है, तीन कहता है, चार कहता है, उसमें क्या कर देंगे आप, उतनी ही संख्या, उतनी ही संख्या आप पुरानी औसत में जोड़ देंगे, जोड़ देंगे। यहां पर क्या लिखा है, जब आपकी सीरीज सम हो या विषम हो, इवन हो या ऑड हो, तो जितनी संख्या आगे लेने के लिए कहता है उतनी संख्या आप पुरानी औसत में जोड़ देंगे। तो हम लोग कहेंगे भाई यहां पर अगर सवाल की हम लोग बात करें तो कह रहा है पांच संख्याएं हैं, ठीक है, जिसका औसत क्या है, ए है। कह रहा अगली दो संख्याएं ले ली जाएं, इसका मतलब ए में हम दो जोड़ देंगे और यही मेरा बन जाएगा नया औसत। तो ए प्लस टू मेरे सवाल का आंसर हो जाएगा, ए प्लस टू मेरे सवाल का आंसर हो जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए आप लोग बिल्कुल भी कभी भी जीवन में पेन मत चलाइएगा, क्योंकि आपको सबसे शानदार तरीका यहाँ पर बता दिया गया है और समझा दिया गया है। चलिए हो गया सबका, अगर हो गया हो तो आइए फिर आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिएगा क्या कह रहा है यहाँ पर, कह रहा है लगातार 233 सम संख्याओं का औसत क्या है, ए है। अगली 22 संख्याएं ले ली जाएं। मेरे भाई 233 सम संख्याएं हैं, यहां पर लिखा है सम संख्या, इनका औसत ए है। यदि अगली 22 संख्याओं को भी ले लिया जाए तो नया औसत क्या होगा? हमें पता है कि जब 22 संख्याएं लेंगे तो जो पुराना औसत रहा होगा, जो पुराना औसत रहा होगा, जितनी संख्याएं लेते हैं उतना ही जोड़ देते हैं, तो ए प्लस ट्वेंटी टू आएगा मेरे सवाल का आंसर। और ऑप्शन देखेंगे आप तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन आपके सवाल का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। आइए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहां पर देखिए अब क्या कह रहा है भाई, कह रहा है लगातार 73 तिहत्तर विषम संख्याओं का औसत ए है। अब यहां पर क्या देने लगा, विषम संख्या देने लगा। विषम संख्या अभी तक क्या कह रहा था, लगातार संख्याओं का सीरीज है या सम संख्याओं का सीरीज है। हमने लगातार को भी समझा दिया, सम को भी समझा दिया। अब आपके आपके सामने क्या आ गया है, विषम संख्याओं की सीरीज आ गई है। तो चलिए, लगातार अगर तिहत्तर विषम संख्याओं का औसत ए है, यदि अगली तेरह संख्याओं को भी ले लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। चलिए देखते हैं, आपको पहले समझा दें हम। विषम संख्या एक होती है, तीन होता है, पांच होता है, सात होता है, नौ होता है, आगे और भी होगा, लेकिन मेरी इच्छा यह है कि मैं आपको समझाऊं तो एकदम इजी वे में समझाऊं जिससे आपको बात समझ में आ जाए। अगर आपसे मैं पूछ दूं इसका एवरेज क्या होगा तो आप कहेंगे इसका एवरेज तो पांच होगा। हमने कहा बिल्कुल सही बात है भाई, क्योंकि आपको पता है कि जब किसी सीरीज को फॉलो करता है तो जितनी संख्या मैं आगे सटाता हूं उतनी ही मैं पीछे सटा दूं तो बीच की संख्या मेरी एवरेज कहलाती है। अगर मैं इसी क्रम में एक, तीन, पांच, सात, नौ, इसी क्रम में अगर मैं आगे बढ़ा दूं कितना, दो स्टेप, इसी क्रम में मैं दो स्टेप आगे बढ़ा दूं तो बताइए अब मेरा औसत क्या कहलाएगा। अब मेरा औसत क्या कहलाएगा, तो आप कहेंगे भाई आप आगे से तीन हटा दीजिए, पीछे से तीन हटा दीजिए, जो बीच का है यही क्या कहलाएगा आपका एवरेज। मतलब हमने दो संख्या आगे बढ़ाया तो एवरेज में भी दो की वृद्धि हो गई। अगर हम दो संख्या को आगे बढ़ा रहे हैं तो औसत में भी कितने की वृद्धि हो रही है, औसत में भी आपके दो की वृद्धि हो रही है। आई बात समझ में? अब बताइएगा तो ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो हमने कहा भाई इसका मतलब वही सम संख्या का रूल इसमें भी फॉलो हो रहा है। सम संख्या का जो नियम था कि जितनी संख्याएं आगे बढ़ाने के लिए कहता है उतना ही आप पुराने एवरेज में जोड़ दीजिए, नया एवरेज आपको मालूम चल जाएगा। तो एक काम करते हैं हम लोग, यहां पर कह रहा तिहत्तर विषम संख्याओं का औसत ए था, इसमें क्या तेरह संख्याओं को और ले लिया जाए तो हम क्या कर दें, इसमें सीधे तेरह तेरह जोड़ दें और ए प्लस थर्टीन आपका क्या हो जाएगा, ए प्लस थर्टीन आपका हो जाएगा नया एवरेज, नया औसत, और यही आपके सवाल का आंसर भी हो जाएगा। ए प्लस थर्टीन आपका आंसर सी सही हो जाएगा। ए प्लस थर्टीन आपका आंसर अगर देखेंगे तो सी सही हो जाएगा। सही बात है। तो आपके मन में अब कोई भी डाउट नहीं होगा कि जब विषम संख्याओं की बात होगी या सम संख्याओं की बात होगी या लगातार संख्याओं की बात होगी। एक बार आइए फिर समझ लीजिए, जब लगातार संख्याएं रहें तो जितनी संख्या कहता है, मान लीजिए n संख्या कहता है तो n बाई टू आप क्या करेंगे, पुराने वाले एवरेज में जोड़ देंगे। ठीक, अगर आपसे कहता है सम संख्याओं की सीरीज, सम संख्याओं की बात करेगा तो आप क्या करेंगे, जितनी संख्या कह जितनी संख्या आगे लेने के लिए कहता है उतना ही आप क्या करेंगे, पुराने वाले एवरेज में जोड़ देंगे। और अगर विषम संख्याओं की बात करता है, अगर विषम संख्याओं की बात करता है तो आप क्या करेंगे, आप जितनी संख्या आगे लेने के लिए कह रहा है उतनी संख्या आप क्या करेंगे, पुराने वाले एवरेज में जोड़ देंगे। ठीक है, जब लगातार कहेगा तो एन बाई टू जोड़ना है, सम क्या विषम कहेगा तो जितना संख्या कहता है उतना संख्या जोड़कर आप अपना एवरेज नया वाला प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। और यहां पर देखिए दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि छह क्रमिक सम संख्याओं का औसत 25 है तो उसमें सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्याओं का अंतर कितना होगा। बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए देखिएगा, कह रहा पांच सम संख्याएं हैं, सॉरी छह क्रमिक सम संख्याएं, एक दो एक दो तीन चार पांच छह, ज्यादा बड़ा बड़ा हो गया क्या, एक बराबर होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छह, छह क्रमिक सम संख्याएं हैं। और इसमें कह रहा है कि इनके सम संख्याओं का जो औसत है, जो छह क्रमिक सम संख्या इनका जो औसत है वो कितना है, 25 है। ये सम संख्याओं का सीरीज है और औसत होता है बीच में, मतलब यहां पर 25 है। इसके पहले देखेंगे तो 24 होगा, इसके पहले देखेंगे तो 22 होगा क्योंकि सम संख्याएं हैं, यहां पर 20 होगा। सही बात है ना। यहां पर अगर बात करें 26, 28 और 30 होगा। अब बताइए हमको आप लोग 20 से लेकर 30 के बीच में अंतर कितने का आएगा, ये जो सॉरी ये जो गैप आएगा आपका, ये गैप हो जाएगा 10 का। ये गैप कितने का हो जाएगा, 10 का। तो गैप निकालने के लिए मुझे अगर इतना प्रोसेस काम, इतना स्टेप अगर बढ़ना हो, फिर पढ़ने का क्या मतलब है। हम लोग का आदत क्या है, हम लोग का आदत ये है कि आपको मैं सवाल देखा हूं तो आप लोग देखते ही उसका तुरंत आंसर बोल दें, ये होना चाहिए। तो देखिए क्या छह संख्याएं है ना, जितनी संख्याएं होती हैं उसमें से एक कम करके उसमें क्या कर दीजिए, दो से गुणा, और यही क्या हो जाएगा, सबसे बड़ी सबसे छोटी संख्या का गैप कहलाएगा। यही क्या हो जाएगा, गैप। तो छह में से एक कम करेंगे पांच, पांच का गैप क्या हो, पांच का दोगुना करेंगे तो आएगा दो, और यही गैप क्या कहलाएगा आपका, सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर। यही गैप क्या कहलाएगा, सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर। आपको मैं यहां भी दिखा चुका हूं और आपको मैं शॉर्टकट बता चुका हूं कि जितनी संख्याएं दी रहती है उससे एक कम करिए, उसका दोगुना कर दीजिए, वही आपका क्या आ जाएगा, सबसे बड़ी सबसे छोटी संख्या का गैप आ जाएगा। बताइए मजा आ गया कि नहीं।
चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब बताइए इस क्वेश्चन का आंसर बताने के लिए क्या आपको कुछ करना पड़ेगा? करा आठ क्रमिक सम संख्याएं हैं, जी बिल्कुल, उनका औसत कितना है 127 है, उनमें सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का मुझे अंतर बताना है। सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का मुझे क्या बताना है भाई? अंतर बताना है। तो हम लोग क्या करेंगे, जितनी संख्याएं दी हैं आठ, आठ में से क्या करेंगे, एक कम कर देंगे और इसका क्या कर देंगे भाई, दो गुना कर देंगे, और यही क्या बन जाएगा मेरे गैप का अंतर। तो आठ में से एक गए सात, सात का अंतर, सात का दो गुना करेंगे तो चार, और यही आंसर आ जाएगा, सॉरी चार नहीं भाई चौदह, सात को दोगुना करेंगे तो चौदह, यही मेरे सवाल का आंसर। कितना आसान सवाल है, कितना मजा आ रहा होगा आप लोगों को। अगर आप स्टेप बाय स्टेप करना चाहते हो तो आइए देख लीजिएगा, अगर स्टेप स्टेप बाय करना चाहते हो तो आइए उसको भी देख लीजिए आप लोग कैसे करेंगे। आठ संख्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, करा सम संख्याओं की सीरीज है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक काम करिए चार आगे से हटा दीजिए, चार पीछे से हटा दीजिए, बीच में क्या बचेगा आपका 127, और 127 क्या हो जाएगा आपका एवरेज। लेकिन ये सीरीज तो इवन नंबर का है ना, इसके पहले आइए 126, 124, 122 और 120 हो गया। आगे बढ़ेंगे तो 128, 130, 132, 134, इस तरह से हो जाएगा। अब बताइए मुझे आप लोग कि यहां से लेकर अगर यहां तक का मुझे गैप चाहिए तो 120 है और 134 है। अगर मैं गैप की बात करूं तो आप लोग क्या बोलेंगे, इनका गैप आएगा 14, और यही 14 मेरे सवाल का आंसर, यही 14 मेरे सवाल का आंसर। कितना आसान लग रहा है, आप इससे लगाना चाहें तो इससे लगा लें, बाकी आप अगर ओरल लगाना चाहें तो ओरल लगा लें, आप स्वतंत्र हैं, जिससे इच्छा करें उससे लगाइए सवाल, बस लगाना है आप लोगों को। चलिए हो जाएगा सबका। अब इसके आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए क्या कह रहा है भाई, कह रहा है इकतालीस लगातार विषम संख्याओं का औसत कितना है, 49 है, तो सबसे बड़ी संख्या बताइए, सबसे बड़ी संख्या बताइए। कैसे लगाएंगे आप, ओरल लगा दें? इसका आंसर अगर आपको बताना हो तो क्या बताएंगे, इकतालीस है, बीस दूना चालीस, चालीस जोड़े चालीस एक, इक्यासी आएगा इसका आंसर। क्या आएगा भाई, इसका आंसर इक्यासी आएगा, कोई काट नहीं सकता, इसका आंसर इक्यासी आएगा। मैं चाहता हूं कि आप लोग भी सवाल को इसी तरह से लगाएं। आइए देख लीजिए, इकतालीस संख्याएं हैं लगातार, मुझे पता है कि इकतालीस संख्या है तो इसका औसत कितना दिया है, ओह एक मिनट रुक जाइए, इक्यासी नहीं भाई ये फोर्टी नाइन है ना, तो इसका आंसर आएगा आपका एट्टी नाइन, क्योंकि हम फोर्टी नाइन फोर्टी वन में जोड़ दिए थे, एवरेज आपका फोर्टी नाइन है तो इसमें हम जोड़ दिएंगे तो एट्टी नाइन आएगा। चलिए यहां पर जो संख्याएं, संख्या का औसत है वो कितना है, फोर्टी नाइन है, और यही इसका औसत भी है, यही इसका औसत भी है। कह रहा है इकतालीस संख्या है, हमने कहा एक तो लिख दिए हो, अब इसके आगे कितना बचा है, इसके आगे अगर मैं बढ़ना चाहूँ तो 20 संख्या इसके आगे जाऊंगा। इसके अगर पीछे की बात करें तो यहां से यहां आएंगे कितना, 20 संख्या इसके पीछे आएंगे। और मुझे ये भी पता है कि जो सम संख्या या विषम संख्या होता है एक छोड़कर एक आता है। अगर 20 संख्या मुझे आगे जाना होगा तो इसका मतलब है कि 20 नहीं, वो उसका अंतर हो जाएगा इसका दोगुना, इसका दोगुना, 20 दूनी 40 नंबर मुझे आगे जाना पड़ेगा। और ये हो जाएगा, इसमें आप 40 जब ऐड कर देंगे, इसमें जब 40 ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 89। अगर सबसे छोटी पूछ देगा तो इसमें से आप 40 कम कर दीजिए। अगर आप 49 में से आप 40 कम कर देंगे तो क्या आएगा भाई, 9। और आपको अगर यकीन ना हो, अगर आपको यकीन ना हो तो आप ध्यान से देख लीजिए, जो औसत होता है, औसत क्या कहलाता है, जो औसत होता है वो औसत कहलाता है आपका, एक मिनट रुक जाइए, किसी का फोन आ रहा था, काट दे पहले। जो औसत होता है वो औसत क्या कहलाता है कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर। तो सबसे छोटी संख्या क्या है आपकी यहाँ की, 9। सबसे बड़ी संख्या क्या है आपकी, 89। अगर मैं 89 में 9 जोड़ दूं तो कितना आएगा, 9 9 18 1, कितना आएगा, 9 9 18 के 8, 1 आएगा यहाँ पर, 8 1 9, 98 आ गया। मैं सबसे छोटी और सबसे बड़ी को जोड़कर क्या करता था भाई, उसमें 2 से भाग देता था, और जब 2 से भाग देंगे आप तो क्या आएगा, 49 आपके सवाल का आंसर आएगा। 49 आपके सवाल का आंसर आएगा। आई बात समझ में? बताइए, कोई दिक्कत किसी को हो तो पूछ सकता है फिर से एक बार। तो आप इतना जान लीजिए कि जब सम संख्याएं या विषम संख्याएं दी रही तो उसके आगे बढ़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसका जितनी संख्याएं रहती हैं उसका दोगुना कर देते हैं, क्योंकि एक छोड़कर एक संख्या जो होती है वही क्या होती है, एक छोड़कर एक संख्याएं जो होती हैं वही सम संख्या या विषम संख्या का अंतर कहलाती है। भाई देखिए, पहले दो है तो दो के बाद अब तीन क्या है, विषम है, फिर आएगा उसके बाद चार। मैं कह दूं कि अगर दो के बाद अगला सम संख्या क्या होगा, तो आप कहेंगे दो के बाद एक स्टेप आगे बढ़ना है, तो आप क्या बोलेंगे कि दो में चार जोड़ दीजिए, क्योंकि दो में जब चार जोड़ेंगे, दो में जब दो जोड़ेंगे तभी तो चार आएगा, दो में जब क्या करेंगे, दो जोड़ेंगे तभी तो चार आएगा। ठीक है, चलिए तो आज की क्लास आपकी यहीं पर क्या होती है, ब्रेक होती है, और इसके बाद क्या करेंगे, बाकी चीजें आप इसी से जुड़ी हुई कल आप फिर कंटिन्यू, कल नहीं नेक्स्ट क्लास में आप फिर कंटिन्यू करेंगे। क्या आ गया? हाँ हाँ वही सत्ताईस तारीख, मतलब भाई कल तो आप जानते ही ना कि गणतंत्र दिवस है, तो फिर और आप सभी को हमारी तरफ से गणतंत्र दिवस की भाई हार्दिक शुभकामनाएं। अच्छे से आप लोग भी सेलिब्रेट करिएगा, तिरंगा उरंगा फहराइएगा अच्छे से, ठीक है। तो चलिए अब आपकी मुलाकात हमारी होगी नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद सभी को।